Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग वास्तविक संख्या से परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के परिभाषा को देखेंगे और इसे एग्जाम्पल के साथ बेहतरीन तरीके से समझेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को इसमें कन्फ्यूजन होता है और वे पहचान ही नहीं पाते हैं कि कौन परिमेय संख्या है और कौन अपरिमेय संख्या है। तो दोस्तों कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देख लीजिए। आज के बाद इसमें कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा और आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। और वीडियो के अंत तक पहुंचते पहुंचते आपको 10-15 नंबर दिया जाएगा, उसमें से कौन परिमेय है और कौन अपरिमेय है आप खुद पहचानना सीख जाएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ध्यान से सीखते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए, वास्तविक संख्या को रियल नंबर कहते हैं और यह दो प्रकार के होते हैं। एक होता है परिमेय संख्या जिसे इंग्लिश में rational number कहते हैं, और एक होता है अपरिमेय संख्या जिसे irrational number कहते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले अगर वास्तविक संख्या का परिभाषा आपसे पूछा जाए तो आपको क्या बताना है कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के समुच्चय को यानी योग को क्या कहते हैं, तो वास्तविक संख्या कहते हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम लोग सीखते हैं परिमेय संख्या को। तो देखिए परिमेय संख्या का परिभाषा क्या होता है, तो देखिए वे संख्या जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सके उसे परिमेय संख्या कहते हैं, जहां q बराबर नहीं हो जीरो, यानी q zero के बराबर नहीं होना चाहिए। तो चलिए आपको यह परिभाषा समझ में नहीं आया होगा, तो चलिए इसे लाइन बाय लाइन इसे पढ़ते हैं और इसे अच्छे से समझते हैं। तो देखिए क्या कहता है कि वे संख्या जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सके, तो यह p बटा q क्या है, तो देखिए यहाँ पर p बटा q, देखिए यह बटा होता है, इसके ऊपर जो होता है उसे क्या कहते हैं, तो अंश कहते हैं। ठीक है, और इसके नीचे जो होता है उसे क्या कहते हैं, तो हर। तो यहाँ पर p क्या है, तो अंश है, और q क्या है, हर है। ठीक है, तो देखिए जिसे वैसी संख्या जिसे p बटा q यानी बटा के रूप में लिखा जा सके उसे क्या कहेंगे, तो परिमेय संख्या कहेंगे। और सभी सभी p बटा q के रूप में जो संख्या होगा उस सब को परिमेय संख्या नहीं कहेंगे। यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है, देखिए q बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, यानी हर में यह हर जिसका जीरो नहीं होगा उसी को क्या कहेंगे, तो परिमेय संख्या कह देंगे। ठीक है, तो चलिए एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो देखिए अगर यहाँ पर तीन बटा दो लिखा हुआ है या पाँच बटा चार लिखा हुआ है, छः बटा आठ लिखा हुआ है, बाईस बटा सात लिखा हुआ है, कुछ भी लिखा हुआ है, इस तरह से बटा में लिखा रहे तो क्या कहेंगे, तो उसे परिमेय संख्या कहेंगे। क्यों कहेंगे, क्योंकि देखिए p बटा q यानी अंश बटा हर के रूप में लिखा हुआ है और इसका हर क्या है, तो दो है, दो जीरो के बराबर नहीं है, इसलिए यह क्या है, तो परिमेय संख्या है। अब देखिए और भी इसका एग्जाम्पल देते हैं, जैसे देखिए जीरो जीरो के बाद जीरो के दाएं साइड में जो संख्या लिखा जाता है वह क्या होता है, तो प्लस में होता है और बाएं साइड में माइनस में होता है। देखिए वन टू थ्री फोर इस तरह से अगर इनफाइनाइट तक जाए या इसके बाएं minus one minus two minus three, minus four, इस तरह से अगर अनंत तक जाए तो ये सभी संख्या क्या होगा, तो परिमेय संख्या होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखिए सभी के अगर एक एक सीधा लिखा हुआ है तो एक के बाटा में एक रहता है, दो लिखा हुआ है तो दो के बाटा में एक होता है। और देखिए बाटा में जो एक है यह जीरो के बराबर नहीं है, इसलिए यह सब जो पूर्णांक संख्या है इस जीरो से लेकर इस तरफ प्लस और इस तरफ माइनस जो भी संख्या होता है सभी को क्या कहते हैं, तो पूर्णांक संख्या कहते हैं। और जितने भी पूर्णांक होते हैं सभी परिमेय संख्या होते हैं, क्योंकि इसका हर जो है जीरो के बराबर नहीं है। यहाँ पर जीरो भी क्या है, जीरो। जीरो के बारे में आप ध्यान से समझिए। देखिए जीरो भी क्या है, तो परिमेय संख्या है। क्यों है? क्योंकि बाटा में इसके एक छुपा हुआ है, इसलिए जीरो क्या है, तो परिमेय संख्या है। अब देखिए कौन परिमेय संख्या नहीं होगा यह कैसे पहचानेंगे, तो देखिए एक ही इसका है। देखिए परिमेय संख्या कौन नहीं होगा, तो अगर एक बटा जीरो लिख दिया जाए, यानी बटा में अगर जीरो आ जाएगा तो आप देखते बता दीजिएगा कि वह परिमेय संख्या नहीं होगा। क्यों? ठीक है। तो देखिए अगर चार बटा जीरो लिख दिया जाए या एक सौ एक बटा जीरो लिख दिया जाए तो यह सभी देखिए बटा में जब जीरो आ जाएगा तो यह परिमेय संख्या नहीं होगा। ठीक है, तो I hope दोस्तों आप परिमेय संख्या अच्छे से समझ गए होंगे। तो चलिए अब अपरिमेय संख्या का परिभाषा देखते हैं और इसे एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो दोस्तों अपरिमेय संख्या का परिभाषा होता है कि रूट वाली वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्ग न हो उसे क्या कहते हैं, तो अपरिमेय संख्या कहते हैं। ठीक है, यानी रूट के अंदर होना चाहिए और उसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलना चाहिए तो वह होगा अपरिमेय संख्या। जैसे एग्जाम्पल के साथ समझते हैं तो देखिए रूट दो, रूट तीन, रूट छः, रूट आठ, रूट दस, ठीक है, रूट सात, यह सब क्या है, तो अपरिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि देखिए रूट दो है और दो का पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए रूट दो अपरिमेय संख्या है। उसी तरह से रूट थ्री का भी वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए यह भी अपरिमेय संख्या है। ठीक है, और देखिए अपरिमेय संख्या को पहचानने का एक ही नियम है। देखिए क्या नियम है, तो पाई और रूट दोनों अपरिमेय संख्या होता है। ठीक है, देखिए पाई भी क्या होता है, तो अपरिमेय संख्या होता है, और पाई किसी भी संख्या के साथ लग जाएगा। जैसे देखिए सिक्स पाई, अठारह पाई, बीस पाई, इस तरह से किसी भी संख्या के साथ लग जाएगा तो देखते समझ जाइएगा कि यह सब क्या है, तो अपरिमेय संख्या है। और इस तरह से रूट के अंदर कोई संख्या रहेगा, रूट रूट वाली संख्या, रूट के अंदर कोई संख्या रहेगा और उसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा तो वह क्या होगा, तो अपरिमेय संख्या होगा। और सभी संख्या को आप, सभी रूट के अंदर वाली संख्या को आप देखते नहीं कहिएगा कि अपरिमेय संख्या है। क्यों नहीं कहिएगा? क्योंकि देखिए अगर रूट के अंदर इस तरह से चार लिख दिया जाए, रूट के अंदर चार लिख दिया जाए तो देखिए चार का वर्गमूल निकल जाएगा और रूट चार का, रूट चार की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, तो दो लिख सकते हैं, क्योंकि दो का स्क्वायर चार होता है। और यह जब रूट चार बाहर निकला तो क्या हो गया, तो दो हो गया, और इस पर रूट नहीं है, इसलिए यह क्या हो जाएगा, तो परिमेय संख्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या नहीं होगा। ठीक है, उसी तरह से देखिए रूट अगर सोलह लिख दिया जाए तो रूट सोलह के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, तो चार लिख सकते हैं। तो चार परिमेय संख्या हो जाएगा और रूट सोलह भी परिमेय संख्या हो जाएगा, क्योंकि यह जब बाहर निकल रहा है तो यह चार हो जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या बहुत ही आसान तरीके से समझ गए होंगे। तो चलिए यहाँ पर कुछ नंबर्स लिए हैं जिसमें से आपको पहचानना है कि कौन परिमेय संख्या है और कौन अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो देखिए पहली संख्या है रूट अंडर सात। तो देखिए यहाँ पर पहला संख्या है रूट अंडर सात। तो देखिए क्या बताया है कि अगर रूट के अंदर कोई संख्या होगा और पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा तो वह क्या हो जाएगा, तो अपरिमेय संख्या हो जाएगा। तो देखिए सात रूट अंडर सात का पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा तो वह क्या होगा, तो अपरिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। और देखिए जीरो, जीरो क्या है, तो परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि देखिए जीरो बटा वन लिख सकते हैं और यह पी बटा क्यू के रूप में लिख दिए और यहाँ पर क्यू जीरो नहीं है, इसलिए यह क्या हो गया, तो परिमेय संख्या हो जाएगा जीरो। आप इसको ध्यान रखिएगा, यह बार बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। उसी तरह से देखिए पाँच, पाँच के बटा में क्या लिख सकते हैं, तो एक लिख सकते हैं। यह भी पी बटा क्यू के रूप में लिख दिए तो यह भी परिमेय संख्या हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर रूट थ्री, रूट थ्री लिखा हुआ है और तीन का पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा तो यह भी क्या हो गया, तो अपरिमेय संख्या होगा, अपरिमेय संख्या, ठीक है। और देखिए उसी के जगह पर अगर रूट अंडर नौ लिखा हुआ है इस तरह से, तो देखिए रूट अंडर नौ, रूट अंडर नौ के जगह पर नौ का पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाएगा। इसके जगह पर हम रूट नौ के जगह पर तीन लिख सकते हैं। तो देखिए जब यह रूट से बाहर निकला तो तीन लिखा गया और इसके इस पर रूट नहीं चढ़ा हुआ है, इसलिए यह क्या हो जाएगा, तो परिमेय संख्या हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा, यह अपरिमेय संख्या नहीं होगा। और देखिए हम क्या बताए हैं कि जब भी देखिएगा किसी संख्या के साथ पाई लगा हुआ इस तरह से, तो आप समझ जाइएगा कि वह क्या है, तो अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। तो यह सत्रह पाई और बीस पाई दोनों क्या है, तो अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या बहुत ही आसान तरीके से सीख गए होंगे। I hope कि आपकी वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।